दोस्तों, इंडिया गठबंधन की मीटिंग शुरू हो चुकी है और मीटिंग से पहले भाजपा के होश उड़ गए हैं दोस्तों, क्योंकि अब जो मैं आपको तस्वीर दिखाने वाली हूं ना, ऐसा आपने कभी सोचा भी नहीं होगा कि इस तीसरे मीटिंग में इतना बड़ा कमाल हो जाएगा। महाराष्ट्र के अंदर तमाम दल के नेता जो इंडिया गठबंधन के नेता है वो सभी पहुंच चुके हैं। ममता बनर्जी से लेकर खड़गे, खड़गे से लेकर नीतीश कुमार, तेजस्वी यादव, इन सब के बयान भी सामने आ रहे हैं और सबके बयान भी आपको सुनाऊंगी। और BJP में कैसे खलबली मचा है वो भी मैं आपको बताऊंगी, क्योंकि आज गठबंधन जो महाराष्ट्र के अंदर हो रहा है उसने पूरा रिकॉर्ड तोड़ दिया दोस्तों। अब आप सोचिए, तीसरे गठबंधन, तीसरे गठबंधन की मीटिंग में ऐसे ऐसे पोस्टर बैनर्स लगा दिए गए हैं जिसको हजम कर पाना BJP के लिए सही नहीं होगा। BJP इसे हजम नहीं कर पाएगी दोस्तों, क्योंकि BJP करीब करीब पंद्रह साल तक नीतीश कुमार के साथ रही है और यही नीतीश कुमार गठबंधन को जोड़ने वाले एकमात्र नेता है जिन्होंने तमाम विपक्षी दलों को एक साथ लाकर एक मंच पर खड़ा कर दिया, जिसकी कल्पना भी शायद किसी ने नहीं की होगी। तमाम विपक्षी दलों को एक कर दिया जो सब एक दूसरे के राइवल थे, जो सब एक दूसरे पर कटाक्ष करते थे। आपको एग्जाम्पल के तौर पर मैं बता दूं, आम आदमी पार्टी कांग्रेस दोनों एक दूसरे पर हमलावर रहते थे। जब से आम आदमी पार्टी दिल्ली के सत्ता पर काबिज हुई है तब से वो कांग्रेस को घेरती हुई नजर आती थी, कांग्रेस भी आम आदमी पार्टी को, लेकिन अब वो दोनों एक साथ हो गए हैं। तो ये सारा कमाल जो है कहीं ना कहीं नीतीश कुमार ही एक ऐसे जोड़ थे जिन्होंने सबको जोड़ दिया, एक माले में सबको पिरो दिया है। और यही नीतीश कुमार की खा, खा, खूबी है दोस्तों, खामियां नहीं कह सकते, खूबी है कि आज नीतीश कुमार को लेकर, इंडिया गठबंधन को लेकर महाराष्ट्र की सड़कों पर, जी हाँ, जहां पर शिंदे सरकार है, BJP की सरकार है, वहां पर ऐसे ऐसे पोस्टर स्वागत के लगे हैं जिसे देखकर वाकई लगता है कि कुछ नई किरण जो है देश में फिर से चमकने वाली है, एक नई उम्मीद लोगों के बीच पैदा हो रही है। तो सबसे पहले मैं आपको ये तस्वीर दिखाना चाहूंगी जो इंडिया गठबंधन का इस वक्त सबसे ज्यादा आकर्षण कर रहा है, लोगों को आकर्षित कर रहा है अपनी ओर, कि इस तरीके से भी क्या ऐसा होने लगा है। दोस्तों, महाराष्ट्र की सड़कों पर लिखा है कि विपक्षी बैठक के बीच मुंबई में लगे देश मांगे नीतीश, जी हाँ, ये पोस्टर लग गए हैं। देश जो है वो नीतीश कुमार को मांग रहे हैं। पोस्टर में आप साफ तौर पर देख सकते हैं ललन सिंह है, नीतीश कुमार है, और भी तमाम जो जदयू के, जनता दल यूनाइटेड के नेता हैं, बड़े चेहरे, वो सब नजर आ रहे हैं। तो ये महाराष्ट्र की तस्वीर है दोस्तों, जिसे उत्कर्ष सिंह ने शेयर करते हुए ये सब बातें जो है वो लिखी हैं कि देश मांगे नीतीश। इससे पहले भी पोस्टर इंडिया गठबंधन के स्वागत को लगा था, तमाम वो बड़े चेहरे नजर आ रहे थे। और यही नहीं दोस्तों, मीडिया में तो इतनी खलबली मच गई है कि मीडिया इस पूरे मामले पर अभी से ही पीएम चेहरे को लेकर जो है लोगों की राय पूछ रही है। इंडिया न्यूज 24 की बात करूं दोस्तों, तो ये जो है कई चेहरे हैं, मैं उन चेहरों का भी जिक्र करूंगी। तो ये जो है लोगों की ओपिनियन पोल मांग रहे हैं कि कौन होगा अगला पीएम कैंडिडेट इंडिया गठबंधन की तरफ से, कौन बने इंडिया का पीएम चेहरा, कमेंट करके बताएं। तो इसमें आपको दिखा दूं दोस्तों कि ये जो है जो इंडिया गठबंधन के लोग हैं उनका चेहरा इन्होंने आ, सबसे पहले अखिलेश यादव, राहुल गांधी, नीतीश कुमार, अरविंद केजरीवाल, ममता बनर्जी, लालू प्रसाद यादव, नवीन पटनायक, हेमंत सोरेन, महबूबा मुफ्ती, उमर अब्दुल्ला, इन तमाम लोगों की तस्वीर लेकर मीडिया ने माहौल बनाना शुरू कर दिया है ताकि इन लोगों के बीच जो है एकता वो खंडित हो जाए, क्योंकि कहीं ना कहीं ये काम जो है वो शुरू से ही करने की कोशिश कर दी गई है। जैसे प्रधानमंत्री मोदी के चेहरे को प्रेजेंट किया जा रहा है तो BJP ये चाहती है कि इंडिया का कौन चेहरा होगा ताकि उस चेहरे पर वो अटैक कर सके उनकी छवि। तो अभी फिलहाल इन्होंने सीधे तौर पर जो इंडिया की बैठक हुई उसमें कहा जा रहा है कि अभी हम चेहरा रिवील नहीं करेंगे, लोकसभा चुनाव जीतने के बाद ही पीएम का असली दावेदार कौन होगा वो हम बताएंगे। तो इसके लिए आज तेजस्वी यादव का भी एक बयान आ गया दोस्तों। तेजस्वी यादव ने क्या कहा है वो भी मैं आपको बयान सुनाना चाहूंगी। तेजस्वी यादव ने कहा, मोदी जी से ईमानदार और सच्चा होगा हमारा पीएम उम्मीदवार। मोदी जी को लेकर इन्होंने कटाक्ष करते हुए कहा कि मोदी जी से ईमानदार और सच्चा होगा। इंडिया की बैठक से पहले बिहार के डिप्टी सीएम तेजस्वी यादव का ये बयान सुर्खियों में काफी ज्यादा है। उसके बाद महबूबा मुफ्ती जब आज पहुंची दोस्तों, तो महबूबा मुफ्ती ने भी नारे लगा दिए। महबूबा मुफ्ती का जोश देखने लायक था। वो कह रही थी आज मुंबई में पहुंचकर मीडिया से बातचीत करते हुए कि जुड़ेगा भारत। जी हाँ, महबूबा मुफ्ती ने ये नारा लगाया है, विक्ट्री का साइन देते हुए जुड़ेगा भारत। तो ऐसी तमाम तस्वीरें आ रही है, लेकिन BJP क्या कह रही है ये भी आपको समझने समझना होगा। BJP आज की बैठक, आज की मीटिंग को लेकर ये कहने में लगी हुई है ये सब परिवारवादी हैं, सब परिवार, वही मतलब घिसा पिटा कहानी, परिवारवाद परिवारवाद। आज जब न्यूज़ 24 का डिबेट चैनल देख रही थी दोस्तों, डिबेट कुछ हो रहे थे, तमाम लोगों को बिठाया गया था, तो उसमें BJP के जो प्रवक्ता हैं उनकी तरफ से यही बस एक ही बातें कही जा रही थी कि ये जो है सब परिवारवादों का अड्डा है, परिवारवाद को ही यहाँ पर ज़्यादा तवज्जो दिया जाता है। तो ऐसी भी चीज़ें सामने से दिखाई दे रही है। वहीं अब जयंत चौधरी का भी बयान आ गया है, जो आरएलडी के नेता हैं, वो लिख रहे हैं कि समान विचारधारा वाले, मतलब बोल रहे हैं मीडिया से बात करते हुए कि समान विचारधारा वाले विपक्षी दल देश को आगे ले जाने के लिए मिलकर काम करेंगे और मुंबई पहुंच के, पहुंचने के बाद उन्होंने ये बयान दिया है। तो ये कहीं ना कहीं BJP के लिए दोस्तों एक ऐसी चीजें दिखाई दे रही है जो BJP इसको देखना नहीं चाहेगी, पसंद नहीं करना चाहेगी। जिस गठबंधन को टूटने फूटने की बात कह दी गई थी कि ये तो सिर्फ मजाक है, ये कहाँ, मतलब ये सब बैठ के सिर्फ पार्टी करने आए हैं, लेकिन जो गजब का रिस्पॉन्स मिल रहा है दोस्तों महाराष्ट्र की सड़कों पर, वो देखने लायक है, क्योंकि पोस्टर बैनर पार्ट दिए गए हैं। कहीं ना कहीं जनता भी इस चीज से जुड़ रही है, कहीं ना कहीं जनता का भरोसा जो है वो शायद इंडिया गठबंधन से जुड़ता हुआ नजर आ रहा है, क्योंकि हम आपको लगातार ओपिनियन पोल्स, कौन पीएम चेहरा बनेगा, कौन 2024 में जीतेगा, जो सोशल मीडिया पर पोल्स होते हैं वो सब हम आपके सामने लाकर रख रहे हैं। महाराष्ट्र की भी राजनीति आपके सामने लाकर रख दी थी। पिछले दिनों हमने बताया था कि महाराष्ट्र को लेकर भी ओपिनियन पोल हुआ तो कहा गया कि अभी चुनाव होगा तो उद्धव ठाकरे और उनका गुट जीत जाएगा। तो ये चीजें आज एक बार फिर से देखने को मिला है। तमाम तरीके से इंडिया गठबंधन ने अपना कमर कस लिया है और जो उनकी पार्टी की तरफ से ऐलान किया जाएगा, क्या होने वाला है, क्या डिसाइड किया जाएगा। फिलहाल तो ये भी कहा जा रहा है आज मतलब इंडिया गठबंधन की तरफ से कि इंडिया का जो लोगो है वो डिसाइड होगा कि क्या लोगो होगा, क्या चुनाव चिन्ह होगा। तो ये सब पर चर्चा होने वाला है, ये सब कुछ रिवील हो, होगा और आगे की भी प्रक्रिया कल क्या होगी वो सब दोस्तों पूरी जो डिटेल आएगी वो हम आप तक पहुंचाएंगे कि क्या कुछ होने वाला है। दोस्तों इस पूरे रिपोर्ट को लेकर आप क्या सोचते हैं, आपकी क्या प्रतिक्रिया हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा। साथ ही साथ चैनल के साथ जुड़े रहें।